स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का आपके ही अपनी YouTube channel pharma MCQ hub पे। दोस्तों होम्योपैथ फार्मासिस्ट वैकेंसी के रिगार्डिंग हमारी जो है 5000 MCQ की सीरीज चल रही है और इसी के रिगार्डिंग फ्रेंड हम लोग बात कर लें तो यहाँ पर जो है आ, हम लोगों ने दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। आ, उनमें जो है मतलब ऐसा नहीं कहेंगे कि पूरे कंप्लीट करिए, लेकिन सौ सौ क्वेश्चन उनमें से कर लिए हैं। एक तो एनाटॉमी का और दूसरा फार्मेसी का, और तीसरा जो टॉपिक रहेगा वो हमारा एब्रीवेशन यानी शॉर्ट फॉर्म का रहेगा, ठीक है। और इसमें ज़्यादा बड़ा टॉपिक है नहीं, इसलिए मैं इसे शुरू कर देता हूँ और इसे जो है बहुत ख़त्म करने के बाद ही नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग जाएंगे, ज़्यादा इसमें फॉर्म रहेंगी नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली सभी अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो बिना किसी देरी के हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर पर पहुंच जाते हैं। तो हम लोगों ने फ्रेंड जो है 200 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं थे और अभी जो है हम लोग शुरू जो है क्वेश्चन नंबर 201 से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड मैंने डायरेक्ट जो है फॉर्म को लिख लिया है और शॉर्ट फॉर्म को उनके लिख लिया है, तो डायरेक्ट ही रहने वाला है। इसमें चार ऑप्शन देने से कोई फ़ायदा है नहीं, आप लोगों को डायरेक्ट फॉर्म ही याद करनी है। तो देख लीजिए टॉपिक हमारा एब्रीवेशन का रहेगा और ये हैशटैग पहले का 201 क्वेश्चन नंबर का हैशटैग इसका जो है आ, मतलब मीन्स होता है एट, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ 202 दिया गया है एसी, ठीक है। एसी का मतलब होता है बिफोर मील्स, ठीक है, बिफोर मील्स। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है 223, ये यहाँ पर 200, सॉरी फ्रेंड यहाँ पर 202 और 203 होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आप थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा, ये 203 होगा, ठीक है, 203, और ये आपका 204 होगा क्वेश्चन नंबर। तो ए बी का शॉर्ट फॉर्म एब रोशन रहेगा, ठीक है, और ए बी डी का शॉर्ट फॉर्म एब्डोमिनल रहेगा। देखिए थोड़ा सा ही अंतर है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ए बी एब्रॉप्शन रहेगा और यहाँ पर एबॉर्शन रहेगा और यहाँ पर ए बी डी जो है एब्डोमिनल रहेगा, ठीक है। और ये जो केस सेंसिटिव होते हैं जिन तरीके से लिखे गए हैं उसी तरीके से भी इनका शॉर्ट फॉर्म ही होता है। नेक्स्ट 205 यहाँ पर दिया गया A F G arterial blood gas, ठीक है, arterial blood gas, A B G का फुल फॉर्म यहाँ पर रहता है। नेक्स्ट दिया गया 206 A C L S advance cardiac life support, advance cardiac life support, ठीक है। ए से एडवांस्ड, सी से कार्डियक, एल से लाइफ, एस से सपोर्ट, ठीक है, advance cardiac life support. Next 207 जो कि आप लोगों के इसमें दिख रहा होगा ए डी लिव, तो इसका मतलब होता है ए डिजायर्ड, ठीक है, जब जब इच्छा हो, A D live as desired. Next 208 दिया गया है कि A D L activities of daily livings, ठीक है, A D L full form क्या रहेगा, activities of daily living, daily lives living, यहाँ पर एक्टिविटीज डी से डेली, एल से लिविंग, ठीक है। Next A D M short form में लिखा रहेगा तो उसका फुल फॉर्म रहेगा एडमिशन, ठीक है, इसका कोई ज़्यादा इतना बड़ा है नहीं, एडीएम का एडमिशन। नेक्स्ट ये दिया गया है A F B acid fast bacillus, ठीक है, ए से एसिड, एफ से फास्ट, ठीक है, बी से बेसिलस, एसिड फास्ट बेसिलस, ठीक है। नेक्स्ट 211 जो कि दिया गया है A F E B, A F, A F E B. अब देखिए एफ्रीवेल, यहाँ पर ए एफ ई तो यहाँ से पूरा बनी रहा है, ठीक है, एफ्रीवेल, इसका कोई ज़्यादा इतने बड़ा दिक्कत है नहीं, देखिए पूरा शॉर्ट फॉर्म ही इसी में है। इसका मतलब होता है नो फीवर, ठीक है, इसका मतलब एक नो फीवर भी रहता है। नेक्स्ट 212 दिया गया है कि A L B means albumin, ठीक है, एल्ब्यूमिन क्या होता है, एल्ब्यूमिन प्रोटीन होती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पर 213 दिया गया है कि A L T D I E B, ठीक है, तो इसका फुल फॉर्म अल्टरनेट डे होता है, एवरी अदर डे, ठीक है, दोनों तरीके से इसे बोल सकते हैं, जो भी एग्जाम में दिया रहेगा आप लोगों को सही टिक करना रहेगा, अल्टरनेट डेज या एवरी अदर डे यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट एम्स का मतलब तो मॉर्निंग होता है, ठीक है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने का भी मतलब जो कि उसका लेटिन भाषा का वर्ड है मॉर्निंग होता है, और एम का भी मतलब मॉर्निंग होता है। ए एम ए, ठीक है, ए एम ए इसका शॉर्ट फुल फॉर्म क्या रहेगा, अगेनिस्ट मेडिकल, सॉरी फ्रेंड, इसका फुल फॉर्म यहाँ पर रहेगा, एक मिनट, इसका यहाँ पर फुल फॉर्म आप लोगों का रहेगा अगेनिस्ट मेडिकल डिवाइसेस एडवाइज, ठीक है, अगेनिस्ट मेडिकल एडवाइज यहाँ पर इसका फुल फॉर्म रहने वाला। नेक्स्ट, नेक्स्ट दिया गया है कि A M I, A M I का full form acute myocardial infections, ठीक है, एक्यूट मायोकार्डियल इन्फेक्शंस यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है, आंट एंटीरियर रहेगा, ठीक है, आंट का एंटीरियर रहेगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और नेक्स्ट दिया गया है A O X three alert and oriented to person time and place, ये थोड़ा अलग है तो इसे आप लोग जरूर याद कर लीजिए। 4 स्टार का क्वेश्चन ये रहने वाला है क्योंकि ये बिल्कुल अलग टाइप का है, इसके फॉर्म शॉर्ट फॉर्म भी अलग दिया है और जो है यहाँ पर इसका मीन्स भी alert and oriented to person time and place. Next F A P का फुल फॉर्म एपिकल होता है, ठीक है, और जो, जो है कैपिटल लेटर में होता है ए पी, उसका फुल फॉर्म क्या होता है, एपिकल पल्स, ठीक है। तो इसे मैं दोनों को आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पर, आ, दोनों आप लोग देख सकते हैं। एक मिनट फ्रेंड, मैं इसे थोड़ा जूम कर लेता हूँ, और तो दोनों हमारे ख्याल से आ नहीं पाएंगे शायद, तो आप लोग इसे याद रखेंगे, ठीक है। जो स्मॉल लेटर में एपी लिखेगा उसका आ, मतलब जो है एपिकल रहेगा, और जो कैपिटल लेटर में एपी लिखेगा उसका मतलब है एपिकल पल्स रहेगा, ठीक है।
यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देख लेते हैं कि दो सौ इक्कीस ए क्यू मीन्स एक्वस, ठीक है, वो ए पी था, ये ए क्यू है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि A R D S acute respiratory distress syndrome, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्म है, आप लोगों से पूछी भी जा सकती है, ठीक है, जो कि दी गई है acute respiratory, acute respiratory distress syndrome. Next, next यहाँ पर दिया गया है फ्रेंड कि A S A, A S A तो आप लोग जानते ही होंगे, इसका नाम तो एस्प्रिन ही होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि ए एस ए पी या कैपिटल लेटर में हो या स्मॉल लेटर में हो, दोनों का short form as soon as possible, जितना जल्दी हो सके, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर A T D, A T D का full form admission transfer discharge, ठीक है, A T D admission transfer discharge, ये पेशेंट के रिगार्डिंग है, होम्योपैथ जो भर्ती, जो पेशेंट एडमिट होते हैं हॉस्पिटल में। A U both ears, A U का मीन्स बोथ ईयर्स होता है। नेक्स्ट ए एक्स एलेक्जरी होता है, ठीक है, ए एक्स का मीन्स एलेक्जरी होता है। नेक्स्ट यहाँ पर बी ओब्लिक पी, इसका मतलब ब्लड प्रेशर होता है, ये तो सभी को पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट बी, बी ई का फुल फॉर्म बेरियम इनेमा होता है, बेरियम इनेमा, ठीक है, इसमें भी कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की दिक्कत है नहीं, बी, बी से बेरियम, ई से एनीमा। नेक्स्ट दो सौ तीस BID twice a day, BID means twice a day. Next next दिया गया है कि विल या बिलेटरल, तो यहाँ पर होता है बोथ साइड, ठीक है, बिल या बिलेटरल का जो भी इनमें दोनों में से आएगा उसका आ, आ, यहाँ पर जो है शॉर्ट फॉर्म रहेगा बोथ साइडेस, ठीक है। बी एल अगर कहीं लिखा है तो उसका मतलब ब्लड होता है, और बी ऑब्लिक पी लिखा है तो इसका मतलब होता है blood pressure. Next B L W K, तो इसका मतलब होता है बी एल से तो फ्रेंड आप लोग सिंपल समझ सकते हैं ब्लड, और डब्ल्यू के से वर्क, ब्लड वर्क। नेक्स्ट यहाँ पर दो सौ चौंतीस दिया गया है कि बी एल एस का full form basic support, basic life support, ठीक है, इससे भी बी से बेसिक, एल से लाइफ और एस से support, basic life, life support. और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है, इसके बाद तीन क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क में मिलेंगे, ठीक है। B M bowel movement, bowel movement, ठीक है, बॉवेल नहीं बाउल मूवमेंट इसे बोलते हैं बी एम का, इसे भी बी से बाउल, एम से मूवमेंट, ठीक है, दोनों सेम रहने वाले हैं। बाकी <clears throat> फ्रेंड क्वेश्चन नंबर दो सौ छत्तीस B O W, question number दो सौ सैंतीस बी पी एम और क्वेश्चन नंबर दो सौ अड़तीस बी आर, इन तीनों के शॉर्ट फॉर्म आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताने हैं। जो भी सही <clears throat> जो है रिप्लाई देगा नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को उसका नाम सबसे पहले देखने को मिलेगा। सही रिप्लाई देना चाहिए फ्रेंड, प्लस जो है यहाँ सबसे पहले रिप्लाई देना चाहिए, ठीक है भाई। कोई लोग जो है गूगल नहीं करेगा, अगर आप लोगों को पता है तो ज़रूर दीजिएगा, अगर नहीं पता है तो गूगल पे जाके मत दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि गूगल पे जाके <clears throat> तो कोई फ़ायदा नहीं रहेगा, ठीक है। अगर आप लोगों को पता है तो आप ज़रूर दीजिएगा, राइट। <clears throat> तो ठीक है फ्रेंड, आज की हमारी ये वीडियो यहीं तक रहेगी। आ, तो एब्रीवेशन टॉपिक ज़्यादा बड़ा है नहीं, इसलिए मैंने इसे शुरू कर दिया। बहुत जल्द हम इसे समाप्त कर लेंगे। मेरी कोशिश यही रहेगी डेली आप लोगों को एक क्लास मिल ही जाए। बाकी देखते हैं फ्रेंड, जैसा टाइम होगा वैसा करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड, यार अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए जो भी UPSSSC से रिलेटेड होम्योपैथ फार्मासिस्ट की वैकेंसी की तैयारी कर रहा है या किसी अदर होम्योपैथ फार्मासिस्ट के एग्जाम की तैयारी कर रहा है, ये क्लास उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो ठीक है फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching pharma MCQ.